दस हज़ार रुपए के अंदर अगर आप एक बहुत बढ़िया स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं तो आज हम लेके आए हैं lava blaze 2 जो कि अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है। तो आज इस वीडियो में हम करेंगे इसकी unboxing, चेक करेंगे हमें इसके अंदर क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं अंडर टेन थाउजेंड और मेरे फर्स्ट इंप्रेशन की स्मार्टफोन को देख के और पहली बार अनबॉक्स करके कैसा लगा और इसके फीचर्स कितने कमाल के हैं। तो वेट इस बात कर रहे हैं, डायरेक्ट चलते हैं इस वीडियो में। So let's check it out. तो हम इसे यहाँ से ओपन करेंगे तो सबसे पहले तो हमें इसके अंदर केस देखने को मिल जाता है और साथ ही साथ हमें सिम इजेक्टर टूल भी देखने को मिल जाता है। केस एवरेज क्वालिटी का लग रहा है, इसको साइड में रख देते हैं फटाफट से और चेक कर लेते हैं हमें बॉक्स में बाकी सारे कंटेंट्स क्या देखने को मिल जाते हैं। लावा की आफ्टर सेल सर्विस भी बहुत कमाल की हो गई है, जिसमें फ्री सर्विस एट होम दे रहे हैं, जिसमें आपके फोन में कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो लावा वाले घर पे आके आपका फोन चेक करेंगे और आपको घर पे ही सर्विस प्रोवाइड करेंगे। और यहाँ पर हमारा मेन, हमारा फ्लैशिंग, हमारा ऑरेंज ब्लू कलर में lava blaze 2, इसे भी फटाफट निकाल लेते हैं। और यस, वाओ। तो फर्स्ट इंप्रेशन में ही बैक पैनल काफी ज्यादा प्रीमियम लग रहा है और ऐसा लग ही नहीं रहा है बैक की तरफ से देखने में कि ये अंडर टेन थाउजेंड रुपीज का डिवाइस है। पीछे तरफ हमें दो कैमरा देखने को मिल जाते हैं, लावा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और एक एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाती है। इसे फटाफट पावर ऑन करके साइड में रख देते हैं और चेक कर लेते हैं हमें बॉक्स में और क्या क्या कंटेंट्स देखने को मिल जाते हैं। तो बॉक्स में आगे चलेंगे तो हमें चार्जिंग केबल देखने को मिल जाती है, type C to type A cable. Cable की क्वालिटी अच्छी है as compare to other cables, काफी मोटी केबल इन्होंने दी है जो बाकी मैन्युफैक्चर देते हैं उनके मुकाबले में। और लास्टली हमें इसके अंदर चार्जिंग अडेप्टर देखने को मिल जाता है जो कि आपके डिवाइस को 18 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग देगा। तो इन सारी चीजों को फटाफट साइड में कर देते हैं और सेटअप कर लेते हैं हमारे स्मार्टफोन को और चेक कर लेते हैं हमें इसके अंदर क्या कमाल के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो हमारा डिवाइस फाइनली सेटअप हो चुका है और सेटअप करने के बाद इसकी स्क्रीन को जिस तरह से दिखती है ब्लैक है, क्योंकि फिंगरप्रिंट जैसे ही मैं दबाऊंगा अनलॉक हो जाएगी। बट बाकी सारे स्पेसिफिकेशन की बात करने से पहले सबसे पहले हम इसके ओवरऑल डिजाइन की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले सामने की तरफ इसमें आपको 6.5 इंचेस की एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जो कि 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश पैनल सपोर्ट करती है। डिस्प्ले में ही आपको पंच होल कैमरा देखने को मिल जाएगा, जो कि 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। कैमरा की बात कर ही रहे हैं तो इसके बैक कैमरा की बात कर लेते हैं, जिसमें जो मेन कैमरा है वो आपको 13 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा और जो सेकेंडरी कैमरा है वो 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है, जो कि आपको पोर्ट्रेट फोटोज लेने में हेल्प कर देने वाला है। बात करें इसके टॉप की तो टॉप में आपको सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन देखने को मिल जाएगा। राइट साइड पर आप देखेंगे तो आपको वॉल्यूम रॉकर्स देखने को मिल जाएंगे और पावर बटन देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाएगा। नीचे की तरफ चले तो आपको टाइप सी का पोर्ट देखने को मिल जाएगा, मेन माइक्रोफोन देखने को मिल जाएगा, 3.5 एम ऑडियो जैक देखने को मिल जाएगा, जो कि आज के स्मार्टफोन में होना बहुत ही ज्यादा कमाल की बात है। और साथ साथ आपको स्पीकर देखने को मिल जाएंगे। लेफ्ट साइड पे आपको सिम ट्रे देखने को मिल जाएगी, जिसके अंदर दोनों ही सिम आपको फोर जी सपोर्ट देती है। अब बाहर की तो बात हो गई, दिखने में स्मार्टफोन बहुत बढ़िया है और फर्स्ट इंप्रेशन में एक्चुअली में स्मार्टफोन बहुत प्रीमियम लगता है। पीछे की तरफ आपको बहुत ही बढ़िया ग्लास फिनिश डिजाइन देखने को मिलता है, जिससे स्मार्टफोन बहुत ही ज्यादा प्रीमियम लगता है। और साइड में एजेस की बात करें तो एजेस आपको प्लास्टिक बिल्ड में देखने को मिल जाती है। तो फटाफट इसके इंटरनल्स की बात कर लेते हैं कि बाहर से तो स्मार्टफोन बढ़िया है, अंदर क्या स्पेसिफिकेशन है इसके अंदर। तो अगर इंटरनल्स की बात करें तो हमें इसके अंदर यूनिसॉक का T six one six ultra fast processor देखने को मिल जाता है और इस स्मार्टफोन के अंदर आपको छह जीबी रैम देखने को मिलती है और one twenty eight G B internal storage देखने को मिल जाती है। और एक खास बात, इसकी रैम आप वर्चुअली बढ़ा सकते हो पाँच जीबी तक, मतलब इंटरनल स्टोरेज को कन्वर्ट कर देगा रैम के अंदर, तो इसकी रैम करीबन करीबन दस ग्यारह जीबी कर सकते हो। बैटरी इसके अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की देखने को मिल जाएगी और इसके अंदर आपको एंड्रॉइड ट्वेल्व देखने को मिलेगा और लावा हैज प्रोमिस्ड कि एंड्रॉइड थर्टीन भी इसके अंदर जल्दी आने वाला है। तो जैसे कि आप देख सकते हो हमें इस तरह से कुछ इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सेम एंड्रॉइड ट्वेल्व वाला इंटरफेस हमें देखने को मिलता है। अगर हम सेटिंग्स में जाते हैं और हमारे अबाउट सेक्शन में जाते हैं तो वहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो लावा का स्मार्टफोन है और अगर हम एंड्रॉइड वर्जन चेक करेंगे तो हमें एंड्रॉइड वर्जन ट्वेल्व देखने को मिल जाता है। और वर्चुअल रैम बढ़ाना जनरली लोग रूट करके करते थे अपने स्मार्टफोन में, बट लावा ने फीचर देके बहुत ही कमाल की बात की है। अब चलते हैं और ऐप्स के अंदर की हमें इसके अंदर क्या क्या एप्लीकेशन देखने को मिल जाती है। एंड वाओ, कोई भी ब्लोटवेयर आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलता, केवल एक लावा केयर की ऐप है जो कि आपको इसकी सर्विस लेने में मदद करेगी। उसके अलावा आपको कोई भी एक एक्स्ट्रा ऐप नहीं देखने को मिलती, सारी गूगल की ऐप्स है और सारे ही काम की ऐप्स है। तो फटाफट चेक कर लेते हैं इसकी कैमरा को। कैमरा को ऑन कर लिया है और कैमरा के हम फटाफट इसके ले लेते हैं कुछ क्विक स्नैप्स। ये आप अपनी स्क्रीन पे देख ही सकते हो कि इसके स्नैप्स किस तरह से है। यहाँ पे स्टूडियो लाइटिंग में ही मैं ट्राई कर रहा हूँ अभी। कुछ और सैंपल ट्राई करते हैं, बहुत सारे प्रॉप्स हैं हमारे पास। तो ऑटो फोकस सही वर्क कर रहा है, अच्छा लग रहा है ऑटो फोकस, काफ़ी क्विक एंड काफ़ी अच्छे शॉट्स आ गए हैं। अब एक सेल्फी भी ट्राई करके देख लेते हैं। तो ये सारे शॉट्स आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो किस तरह के शॉट्स देखने को मिलते हैं। फर्स्ट इंप्रेशन में अंडर टेन थाउजेंड में काफ़ी अच्छे मुझे रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं और ये स्मार्टफोन काफ़ी प्रॉमिसिंग लग रहा है। तो फर्स्ट इंप्रेशन में बिल्ड डिजाइन सब कुछ बढ़िया लग रहा है, परफॉर्मेंस को भी चेक कर लेते हैं। फटाफट चेक करने के लिए सबसे बढ़िया तरीका होता है एंटूटू बेंचमार्क। और एंटूटू बेंचमार्क जब हमने टेस्ट किया तो ये स्मार्टफोन अंडर टेन थाउजेंड के अंदर सबसे ज्यादा हाईएस्ट स्कोरिंग जो एंटूटू बेंचमार्क है वो स्मार्टफोन निकल के आता है, जिसका score around around two lakh fifty five thousand है, जो कि बताता है कि इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही ज्यादा तगड़ी है। तो इसका एक प्रोसेसर अच्छा है, साथ ही साथ इसकी रैम के अंदर जो वर्चुअल रैम है ना वो भी इसे हेल्प करिए काफी बढ़िया स्पीड देने के लिए। इसके अंदर फेस लॉक भी अवेलेबल है तो वो भी काफी फास्ट वर्क करता है। और इसका फिंगरप्रिंट अगर हम टेस्ट करें तो वो भी काफी फास्ट वर्क करता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो, unlock lock unlock lock unlock, तो काफी जैसे कि फास्ट फिंगरप्रिंट सेंसर है। अगर बात करें हम इसके अंदर इनबिल्ट कैमरा फीचर्स की तो हमें इसके अंदर ब्यूटी मोड देखने को मिल जाता है, एचडीआर देखने को मिल जाता है, नाइट मोड देखने को मिल जाता है, पोर्ट्रेट मोड देखने को मिल जाता है, एआई एनहांसमेंट का फीचर देखने को मिल जाता है और स्लो मोशन फिल्टर और भी बहुत सारे फीचर्स अवेलेबल है जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। तो फर्स्ट इंप्रेशन में स्मार्टफोन बहुत ही कमाल का है, बट इसकी प्रॉपर टेस्टिंग हम करके हमारे चैनल पर review लेके आएंगे, जिसके लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेफिनेटली कर लेना, क्योंकि बहुत इनडेप्थ में हम जाके अपने स्मार्टफोन कवर करते हैं और एक एक अच्छी चीज और बुरी चीज दोनों को ढंग से बताते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और इस फोन का आपको बेस्ट फीचर कौन सा लगा ये मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बता देना, मैं सारे कमेंट्स पढ़ने वाला हूँ।
सो, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, have a nice day.